हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेक्निकल उत्तर परदेश में आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने टेक्नो के फोन में नौटिफिकिसन बार में अपना फोटो कैसे लगाएंगे यह देख सकते हैं नौटिफिक करने वाद यहां पर आप लोगों को चार एपलिकेशन मिलेंगे वन टू थी फोर करके तो सब्से लेटेस्ट जो सबसे ऊपर ही रहेगा पावर सेट पर आप लोग करेंगे अपके का ऑप्सन यहां पर मिल जाता है इस पर किलिक करके इसको हम लोग डाउनलोड कर लेंगे यहां आप देख सकते हैं डाउनलोड का फाइल फिर से आपको देखने को मिलता है इस पर आप लोग किलिक कर देजी किलिक करने वाद यहां पर आपको डाउनलोड करने का ओप्सन अभी दिखाएगा मैं यहां पर किलिक करके आपको दिखा रहा हूं डाउनलोड पर किलिक क अब install जब आप लोग कर लेंगे ताब आप लोग इसको open कर लेजिए open करने बाद यहाँ पर जो भी setting करने ही मैं आपको बता दे रहा हूँ आप इसको जब open करेंगे तो यहाँ पर सबसे उपर dual sim है और accessibility है और MS यहाँ सबसे लाष्ट करना है tää में सबसे सबसे लाष्ट में इस पर कलिक करना करना इधी यहाँ पर install service को option मिलेगा इस पर click करके आपको power set पर click करके इसको on कर देना है ध्यान रहे आपको जो भी मैं setting बता रहा हूँ same setting करना है हराम से 2-3 बार वीडियो को देख सकते हैं इसके बाद यहाँ पर color का option मिलेगा color के option पर click करेंगे click करने के बाद यहाँ पर background जो है यहाँ आप देख सकते हैं custom background image है इस पर click करके select क्या option पर click करके जो भी photos लगाना चाहते हैं आप अपने gallery से gallery choose कर लेजे जो भी photos लगाना यहाँ पर लगा सकते हैं permission देजिए अगर आप permission मांग रहा है application permission आप इसको देदेजिएगा चलिए application यहाँ पर open हो चुका finally और यहाँ पर photo दिखाए दे रहे हैं जो भी photo लगाना चलिए हम choose कर लेते हैं finally बहुत से photos हैं जो भी आपको लगाना है उस पर आप लोग click करेंगे तो यहाँ पर चलिए कोई अच्छा सा photo हम choose कर लेते हैं finally उस पर हम click करके apply कर दे रहे हैं और आपको live proof दिखाएंगे click करते हैं फिर चाप permission मांगता है तालाओ कर देते हैं जितना area आप लोग notification बार में so करना चाते हैं उतना area आप लोग crop कर लेजिए इस तरीकी से और सेट कर दीजिए अब यहाँ पर देख सकते हैं आपके phone में जो हर लग चुका है background type और भी change कर सकते हैं अब यहाँ आप लोग notification बार में इस तरीकी से आपका photo लग जाता है जब तक यह application डाउनलोड रहेगा तब तक आपको यहाँ पर notification बार में आपका photo देखने को मिलता रहेगा और यहाँ पर लोग इसका background और चेंज करना चाहते हैं color और तो आप लोग change कर सकते हैं वीडियो important लगे तो like करना बिलकुल ना भूलें